When India grows, the world grows. When India reforms, the world transforms. भारत में हो रहे, साइन्स और टेक्नोलोजी आधारित इनोवेशन्स, विश्व की बहुत मदद कर सकते हैं. हमारे टेक्स सॉलुशन्स का स्केल और उनकी कम लागत दोनों अतुनिय हैं. हमारे यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यूपी आई आज भारत में हर महिने तीन सो पचांस करोड से ज़्यादा ट्रांजेक्शन हो रहे हैं. भारत का वैक्सिन डेलिवरी प्रेटफॉर्म कोविन एक ही दिन में करोडों वैक्सिन डोड लगाने के लिए डिजीटल सपोर्ट दे रहा है. अध्यक्षम होदाए, सेवा परमो धर्मह, सेवा परमो धर्मह को जीने वाला भारत, सीमीद समसाधनों के बावजूद भी वैक्सिनेशन डेवलप्मेंट और मैनुफेक्टिरिंग में जी जान से जुटा है. मैं UNGA को ये जानकारी देना चाहता हूँ कि भारत ने दुनिया की पहली DNA वैक्सिन विक्षित कर ली हैं, जिसे बारा साल की आयू से ज़्यादा के सभी लोगों को लगाये जा सकता है. एक और M-RNA वैक्सिन अपने डेवलप्मेंट के आखरी चरण में हैं। भारत के वैज्यानिक कोरोना की एक नेजल वैक्सिन के निर्माण में भी जूटे हैं। मानवता के प्रती अपने दाईत्व को समझते हुए भारत ने एक बार फिर दुनिया के जरूरत मंदों को वैक्सिन देनी शुरू कर दी हैं। मैं आज दुनिया भर के वैक्सिन मेनुफेक्टर्स को भी आमंत्रित करता हूँ। आज हम सब जानते हैं कि मानव जीवन में टेक्नोलोजी का कितना महत्व है। लेकिन बदलते हुए विश्व में टेक्नोलोजी विट देमोक्रिटिक वैल्यूज ये सुनिशित करना भी आवशक है। भारतिय मुल्के डॉक्टर्स, इनोवेटर्स, इंजीनियर्स, मैनेजर्स किसी भी देश में रहें। हमारे लोकतांत्रिक मुल्य उन्हें मानवता की सेवा में जूटे रहने की पेरणा देते रहते हैं। और यह हमने इस कोरोना काल में भी देखा। अध्यक्ष महोदय कोरोना महामारी ने विश्व को ये भी सबग दिया है कि वैश्वीक अर्थववस्ता को अब और अधिक डावर्शाइभाय किया जाएं। इसके लिए ग्लोबल वेल्यू चेंज का विस्तार आवशक है। हमारा आत्म निर्भर भारत अभ्यान इसी भावना से प्रेडित है। ग्लोबल इंडस्ट्रियल ड्राइवर्सिफिकेशन के लिए भारत विश्व का एक लोकतांत्रिक और भरोसे मंद पार्टनर बन रहा है। और इस अभ्यान में भारत ने एकोनामी और एकोलोजी दोनों में बहतर संतुलन स्थापित किया है। बड़े और विक्सित देशों की तुलना में क्लाइमेट एक्शन को लेकर भारत के प्रयासों को देखकर आप सभी को निश्चित ही गर्ब होगा। आज भारत बहुत तेजी के साथ 450 गीगवर्ट रिनियोबल एनरजी के लक्ष के तरफ बढ़ रहा है। हम भारत को दुनिया का सबसे बड़ा ग्रीन हाइडरोजन हब बनाने के अभियान में भी जुट गए है। हमें अपनी आने वाली पीडियों को जवाब देना है कि जब फैसले लेने का समय था तब जिन पर विश्व को दिशा देने का दैत्व था वो क्या कर रहे थे। आज विश्व के सामने रिग्रेसिव थिंकिंग और एक्स्ट्रीमिसम का खत्रा बढ़ता जा रहा है। इन परिस्थितियों में पूरे विश्व को साइन्स बेज रेश्टनल और प्रोग्रेसिव थिंकिंग को विकास का आधार बनाना ही होगा। साइन्स बेज एप्रोच को मजबूत करने के लिए बारत एक्स्प्रियंस बेज लर्निंग को बढ़ावा दे रहा है। हमारे हाँ स्कूलों में हजारों अटल टिंकरिंग लैप्स खोली गई हैं। इंक्यूबेटर्स बने हैं और एक मजबूत स्टार्टप इको सिस्टेम विक्सेश हुआ है। अपनी आजादी के 75 वर्ष के उपलक्ष में, जब हम आजादी का अमरित महोत्व मना रहे हैं। भारत 75 ऐसे सेटलेट्स को अंतरिश में भेजने वाला है, जो भारतिय विद्यार्थी स्कूल कॉलेजों में बना रहे हैं।